हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good. आप देख रहे हैं Medi Facts. तो चलते हैं आज के टॉपिक पे। आज हम बात करने जा रहे हैं एक मेडिसिन की। ये एक antibiotic मेडिसिन है जिसका नाम है azithromycin. आप सबने नाम तो बहुत बार सुना होगा azithromycin. Azithromycin is an antibiotic. ये एक antibiotic मेडिसिन है। That means it can only be used to treat bacterial infection. ये सिर्फ बैक्टीरिया के थ्रू जो इन्फेक्शन होते हैं उनके ट्रीटमेंट के लिए ये यूज़ होता है, सिर्फ बैक्टीरिया इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए। हम इसको वायरल इन्फेक्शन को ट्रीट ट्रीट करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। It can not be use to treat viral infection. ठीक है, तो अब हम चलते हैं इसके यूजेज के बारे में। ये किस लिए यूज़ होता है? It is use to treat bacterial infection like respiratory infection, chest infection, lungs, nasal tract etcetera. Azithromycin जो मेडिसिन है ये हम यूज़ करते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने में। फॉर एग्जांपल चेस्ट इन्फेक्शन होता है, हमारे लंग्स में इन्फेक्शन होता है, nasal track में इन्फेक्शन होता है, कभी कभार ज़ुकाम होता है या हमें खांसी आती है या हमारे फेफड़ों में इन्फेक्शन हो हो जाता है, due to some reason infection हो जाता है, तो उन उन इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए हम azithromycin यूज़ करते हैं। इसके अलावा azithromycin स्किन इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ होता है, ईयर इन्फेक्शन, कानों का इन्फेक्शन, आई इन्फेक्शन, इन सारे इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए azithromycin यूज़ होता है। तो azithromycin एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीटमेंट के लिए हम azithromycin का यूज़ करते हैं। ये एक antibiotic है, it belongs to the class of antibiotics. हम इसको वायरल इन्फेक्शन ट्रीट करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। अब इसके डोजेज के बारे में बात करते हैं। <clears throat> Azithromycin जो है ये तीन दिन के डोज में भी आता है और छः दिन के डोज में भी आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास ये azithromycin की टेबलेट है, इसमें तीन टेबलेट्स है। That means हमें ये तीन दिनों के लिए यूज़ करना है। हम पर डे हमें एक टेबलेट लेनी है। ये एक कोर्स होता है, इसका डोज होता है फिक्स्ड डोज, तीन दिन के लिए या छः दिन के लिए। डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया ये तीन दिन के लिए, आ, तो ये तीन दिन के लिए है। आ, तो that's it friends, आज हमने बात की azithromycin के लिए, आ, ये किसके लिए यूज़ होता है, इसमें क्या इसके प्रॉपर्टीज़ है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो Medi Facts को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.